नमस्ते, रीजनल फ्लेवर्स में आपका स्वागत है। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और अगर वीडियो आपको अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कीजिए। आज हम बनाने वाले हैं मटर पनीर। सबसे पहले हम लेंगे एक कप मटर, उसमें दो कप पानी डालकर एक सीटी आने तक पका लेंगे। इसमें सीटी आ चुकी है, अब हम गैस को बंद कर देंगे। अब हम दो मीडियम प्याज, दो हरी मिर्च, छः से सात लहसुन की कलियाँ और आधा इंच अदरक लेकर उसको पीस लेंगे। इसका हमने स्मूथ पेस्ट बना लिया है। अब हम लेंगे 200 ग्राम पनीर और उसको क्यूब्स में काट लेंगे। पनीर को काटने के बाद हम एक पैन में दो टेबलस्पून तेल को गरम करेंगे और उसमें पनीर के टुकड़ों को डाल देंगे। इसके ऊपर हम आधे चम्मच कश्मीरी लाल मिर्च और एक चौथाई चम्मच हल्दी पाउडर डालेंगे। इससे पनीर का रंग बहुत ही अच्छा आता है। पनीर को हम मीडियम फ्लेम पे शैलो फ्राई करेंगे। जब पनीर के टुकड़े दोनों तरफ़ से सुनहरे हो जाएँ, तब हम इन्हें निकालकर नॉर्मल पानी में डाल देंगे। इसके बाद एक कढ़ाई में हम वन फोर्थ कप सरसों का तेल डालेंगे। उसमें आधा चम्मच जीरा और वन फोर्थ चम्मच हींग डालेंगे। फिर हम डालेंगे एक बड़ी इलायची, एक तेज पत्ता, तीन से चार काली मिर्च, तीन से चार लौंग और दो हरी इलायची। इनके क्रैकल होने के बाद हम डाल देंगे इसमें पिसे हुए मसाले और इसको हम मीडियम फ्लेम पे तीन से चार मिनट तक भुनेंगे। जब तक हमारे मसाले भुन रहे हैं, तब तक अगर आप चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। मसालों को भुनते हुए हमें चार से पाँच मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें उबली हुई मटर डाल देंगे। जब तक मटर मसालों के साथ पक रही है, तब तक हम एक कटोरी में लेंगे दो बड़ी चम्मच दही, हाफ़ टेबलस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, वन टेबलस्पून धनिया पाउडर, हाफ़ टेबलस्पून सब्ज़ी मसाला, वन फोर्थ टेबलस्पून हल्दी। इनको हम आपस में अच्छे से मिला लेंगे।
और इसमें हम थोड़ा सा पानी मिला लेंगे। पानी मिलाने के बाद इसकी कंसिस्टेंसी कुछ ऐसी हो जाएगी। अब हम गैस को बंद करके इसको कढ़ाई में डाल देंगे। अगर हम गैस बंद नहीं करेंगे तो दही के फटने का डर रहता है। एक बार इसको हम अच्छे से मिला लेंगे तो हम गैस को ऑन कर देंगे और इसमें हम नमक डालकर तब तक पकाएँगे जब तक मसाले किनारों पर तेल ना छोड़ दें और इनसे भुनने की खुशबू आने लगे। ये देखिए, हमारे मसाले भुन चुके हैं। जिस बर्तन में हमने पनीर को फ्राई किया था, उस बर्तन में दो कप पानी डालकर हम अपने मसालों में डाल देंगे और अच्छी तरह से मिला लेंगे। मिलाने के बाद हम इसमें पनीर डाल देंगे। एक बार पनीर डालने के बाद हम इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे और इसे ढककर मीडियम फ्लेम पे 10 मिनट के लिए पकाएँगे। बीच-बीच में हम इसे चेक करते रहेंगे और चलाते रहेंगे। ये देखिए, हमारी मटर पनीर हो चुकी है। एक बार हम इसको चला लेंगे। फिर इसमें हम मुट्ठी भर बारीक कटी हुई हरी धनिया डाल देंगे और धनिया को भी हम इसमें अच्छे से मिला लेंगे। अब हमारी मटर पनीर बनके तैयार हो गई है। अगर ये रेसिपी आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन दबाना बिल्कुल मत भूलिए। हमसे जुड़ने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। अपना और अपने परिवार का ध्यान रखिए और मिलते हैं अगली वीडियो में।